सिकह तेहास एक तों अनेक अनुख्यां लसानी शहाद तांथे कुर्बाजियाँ देनाल पर्या होयाई जो के सिखह नूँ एक मान दी तरां परतीत हो'MD या के सानू बहुत मान जिए पैदा होयां जी दे वेच मनुखता दी खातर सिखी दी खातर बहुत ही लासानी शहातां दितियां गयाने सड़े वड़े वड़े रहां दे बलू एना कुर्बानियानों जो आपा याद करते हां ता दो एहो जहियां शक्सियता ने जना दा नाम भी ओंदा है मुसल्मान बीबी मुमताज दे उना दे पिता कोटला निहांग खा एना ने मी गुरू गोबिन सेंग जी दे उना दे शरदालू सी वैसे ता आपा उनना पठाण राजयां दे बारे वी स्थोने आया के जो गोबिन सेंग दे दुश्मन सी आत दे वैरी बणे होय सी उनानू प ताक कि आयोए सी ते गुरु गोबिन सेंग जी तो बिना पहला मी कोछ गुरु जड़ेया ओ खोटला निहांग खानू मिले होए उना दी हवेली वेच गए होए सी सो आपा गाल कार दे हांग इना दुहां महान शक्सियतां दे बारे बीबी मुंताज ते उना दे पिता कोटला निहांग खान दी जड़ो गुरु गोबिन सेंग जी सरसा नदी उते परवार्दा वे छोड़ा पैंदा है ता उस तो अग्गे चाल दे चाल दे ओर रोपड पुझदे ने कोटला निहांग खान दी हवेली दे वेचे रुक देया ते ओ कोटवाल रोपड़ अली खान जो के अपनी सिपाहियां नू नाल लेके हवेली नू आणके केरा पालेंदा है चंगी तरह किले दी तलाशी कीती जांदी है ते उस तो बादो अपनी पूरी तरह तसली करदा है कि एथे कोई सेंग उस नू नहीं मिलता एक कोठडी जी पुछिया कि इस कोठडी दे अंदर कौन है जनू कुंडा लगा पे आए मैं एस दीवी तलाशी लेना चांदा ता उस कोठडा निहांग खाने अंदर असल देवेचे कोठडी वेचे पाई बचतर सेंग जी जखमी हालत देवेच सी कोठला निहांग खाने उस सेखनू बच चौन देवास ते एह बहाना ला दिता के इस कोठडी दे अंदर मेरी ती मुमताज ते मेरा जवाई सुते पैने जेतों हनू येकीनी ओंदा ता तुसी कुंडा खोल के देख साखते हो में तो अनू दुखा देना है ता ओ जड़ा रोपर दा कोठवाल सी ओं माफी मंग के जान दा उसकोठडी देवेच असल वेच भीबी मुमताज ते जखमी हालत स्वेच पाई बचसेंग जी सी बिबी मुमताज जो के पाई बचसेंग जी देवास अमबाल का रही सी उनना दे नाल अंदर बैठी सी ते ज़दों उसने बोल सुने आपने पिता दे मुहों के मेर नू आपना पती माल्या एथे दासदी के जानकारी देवास्ते के गुर्गोबिन सिंग जी डिड़े के पहला हवेली देवेच ठैरे सी उजदो ओ हवेली देवेच रुके पैसी ता पिछों बाबा अजीत सिंग जखमी हाल देवेच पाई बिचितर सिंग नू लेके ओंदेन गुर्गोबिन सिंग जी डिड़े के लागले पिंड़ा देवेच दुश्मन यां फोजां पहुंच जुकिया ने वड़ी गिंती देवेच तो उना ने एथो अग्गे चलना ठीक समझा गुर्गोबिन सिंग जी अपने सिंगा नू लेके ओंदे चले जान देने पर पाई पाई बचितर सिंग नू आपना पती मन के उना दीताय दिलों सेवा संबाल कार दिया जिनना समा पाई बचितर सेंग जी रहन देने क्योंकि अगले दिन ओहो शहीदी पार जान देने उनी देर पूरी तंदेही देनाल बीवी मुम्ताज ने उना दी सेवा कीती जदों ससकार कार देने ससकार करनतों बाद रातो रात ओ ओ उस अंगीठे नू चाक के संबाल लें देने उता नामों निशान उथो मिटा देने ताके दुश्मना नू पताना लाग सके सो इस तरह उना ने पाई बचितर सेंग जी नू अपने कारदे वेच रख्या ते ओना दी जा मुकाबला करके जित प्राप्त किती सी ते दस में पिता गुरुकोबन सेंग जी ने पाई बचितर सेंग जी नू गालदे नाला के था पड़ा देता सी समाब इतना गया जड़ो जड़ी बीबी मुम्ताज या ओ बसी पठाना दे मंगी होई सी जड़ों कारदे वेच निकादी गालत उरी बीबी मुम्ताज नो व्या करन दे वास्ते किया ता बीबी मुम्ताज ने अपने पिता कोटला निहांग खानू किया कि अबा जान के दे व्यादी गाल का रही हो कि एक मुसलमान बच्ची दो दो वार निकाह कर वा सकती है कोटला निहांग खान बहुत हैरान होए उन्हाने पुछा कि मुम्ताज की बोली जानी है ता बीबी मुम्ताज ने कहा ओ गाल जड़ी उन्हान याद कराई के तुसी जदो कहा सी पाई बचितर सिंग जीनू के ओहो मेरा जवाई है मैं ओधो तो ही उन्हान अपना पती माल लिया सी ते एक शहीद दी पतनी वास्ते जो दो दा पती शहीद हो जानदा है तो बाद दूस्ती वार शादी कर लाना व्याग कर लाना ए शहीद दी वास्ते अपमानित गल है सो उन्हाने कहा के मैं हुन व्या नहीं करांगी पूरी उमर अकाल पुर्खदी बंदगी ही कर दी रहांगी ते इससे तरा पना जड़ा जीवनया ओगुजारांगी सो उन्हाने कारदियाने जादा उन्हान व्यादे वास्ते जोर नहीं पाया बीबी मुम्ताज जो के स्वेर नू उठदी अमरत वेले इश्नान कारके जिथे गुरुगोबिन सिंग जी कोषडी देवेचे बिराजे सी उस अस्थान उते बैठके नाम सिम्रन कार भी बाणी पर दी ओदे तों बाद ही कोज शक दी सारा दिन ओहो फिर तों सिम्रन पगती दे नाल जूडी रहन दी शाम दे वेले जथे पाई बजतर सिंग जी दा ससकार किता सी ओथे बैठके बाणी पर दी ते ओदे तों बाद शाम दा जड़ा पोजने ओहो कार दी हर रोज बड़ी शर्दा दे नाल नेम दे नाल चाड़ू फेर दी एना दुहां अस्थाना दे ते दिवया वीज गौंदी बीबी मुम्ताज जो के एक सो साल तक कोटला नेहांग खांदी ए रोपड़ वाली हवेली देवे चही रही यसे तरह ओदा नेम चालदा रहा बीबी मुम्ताज जो कि सारा दिन ही बंदगी दे नाल जूड़ी रहंदी सी नाम सिम्रन दे नाल जूड़ी रहंदी सी ओ खोद ही संत रूप हो गई बहुत ही काट बोल दी ते जिन्नावी बोल दी ओसे बचन जड़या ओ पूरे हो जांदे दसमें पात्षा कलगी तर पिता गुरु गोबिंद सेंग जी दे चरना ना बीबी मुम्ताज दा अथा प्यार सी अथा शर्दा सी ओ अकदिक ताईं एहें अपने मुखों उचारदी रहंदी हर्थाएं सहाए गुरु गोबिंद सिंग जी, पाने का खा बेंद गुरु गोबिंद सिंग जी, हर्ता करता आप गुरु गोबिंद सिंग जी, बिर्द बाने की लाज गुरु गोबिंद सिंग जी, वाह वाह पात शाही गुरु गोबिंद सिंग जी बीबी मुम्ताज दे वेच जड़े लोग शर्दा राख दे सी बहुत लोग बीबी मुम्ताज दे दर्शन कर नवास्ते होंदे उन्हानों मिल नवास्ते होंदे जसनू बीबी मुम्ताज दे पिता कोटला निहांग खाने ही बनवाया सी ओथे जाके बीबी मुम्ताज उसे तरह आपनी सिवा सिम्रन बंदगी देवच जूरी रहन दी इना दोहां अस्थाना देवते शर्दा देनाल मता केख दी जदो बीबी मुम्ताज उसे ओंदी ता लोक जड़ियां संगता सी ओखोवी एथे ओंदे एथे रोणका लाग जांदियां लंगर लाग दे 31 साल बीबी मुम्ताज नौरंग पुर्दे किले देवेच रही 31 साल दी उमर पुरी करंतों बाद नौरंग पुर्दे किले देवेच ही बीबी मुम्ताज गुरु कोपिन सिंग रीदे चर्ना देवेच जाबिराजी सो एस तरह बीबी मुम्ताज आपनी सेवा नुन निबवांदे होए अकाल पुर्खदे पाणे वेच रहांदे होए किता गया है बीबी मुम्ताज ते उना दे पिता कोटला निहांग खान इना दिया कुर्बानिया नुई बाकी सिंगा शहीदा दिया कुर्बानिया दे नाल रेंदी दुनिया तक याद किता जाएगा ते इना कुर्बानी कर्ण वालिया नो हमेशा सजदा भी होंदा रहेग झाल